नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र की राजनीति में sharadpawar और कांग्रेस पार्टी को चीफ मिनिस्टर का चेहरा घोषित करने के लिए ऑफर देने वाले शिवसेना के उद्धव बाला साहब ठाकरे के प्रमुख uddhav Thackeray को एक बड़ा झटका लगता हुआ नजर आ रहा है। uddhav Thackeray के इस अपील के बाद जिस तरीके से महाविकास अघाड़ी गठबंधन ने जो फैसला लिया है वो वाकई चौंकाने वाला है। sharadpawar ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा है कि महाराष्ट्र में बिना किसी चेहरे के ही इंडिया गठबंधन विधानसभा का चुनाव लड़ेगा और विधानसभा के चुनाव में जीत दर्ज करने के लिए इंडिया गठबंधन पूरी तरीके से एकजुट दिखाई दे रहा है। लिहाजा आने वाले वक्त की राजनीति को साधने के लिए महाराष्ट्र में एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है तो दूसरी तरफ यहाँ eknathshinde और ajitpawar के साथ मिलकर महायुति गठबंधन सरकार चला रहा है। sharadpawar के भतीजे ajitpawar ने जिस तरीके से कहा कि राजनीति के लिए पारिवारिक संबंधों को खराब नहीं करना चाहिए, उसका आधार मानते हुए महाराष्ट्र की राजनीति में साफ तौर पर प्रतीत हो रहा है कि ajitpawar एक बार फिर से विधानसभा चुनाव से पहले अपने चाचा sharadpawar के साथ फिर से गठबंधन करने वाले हैं। ऐसे में आरएसएस जो कि ajitpawar की भूमिका को लेकर नाखुश नाराज दिखाई दे रही है, तो आरएसएस की नाराजगी के चलते क्या एक बार फिर से ajitpawar अपने चाचा के साथ गठबंधन करते हुए नजर आएंगे? और गठबंधन यदि संपन्न होता हुआ नजर आता है तो ऐसे में जाहिर तौर पर बड़ा झटका लगता हुआ यहाँ पर कहीं ना कहीं एनडीए गठबंधन को नजर आ सकता है, क्योंकि ajitpawar करीब 80 विधानसभा की सीटों की मांग कर रहे हैं और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी क्या ajitpawar के साथ गठबंधन रखना चाहेगी, क्योंकि eknathshinde के साथ गठबंधन को लेकर के आरएसएस ने स्पष्ट कर दिया है कि वह हमारी विचारधारा के संबंध रखने वाले व्यक्ति हैं। ऐसे में आने वाले वक्त में महाराष्ट्र में कहीं ना कहीं बीजेपी से सत्ता का ताज छिनता हुआ नजर आ सकता है और महाराष्ट्र की राजनीति में बड़ा सियासी उलटफेर देखने को मिल सकता है। फिलहाल इस खबर में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news।